ट्रेनों में चलने वाले अवेद बेंडर और बे टिकेट यात्रियों पर रेलवी ने शिकन जकस दिया है विशेश स्कॉट बनाकर ट्रेनों में चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है किसी भी कीमत पर अवेद वेंडर और बे टिकेट यात्री ट्रेन में नहीं चलने दिये जाएंगे यह कहना है मंदल बाड़ेज जी प्रवंधक प्रसस तेश्रीवास सबका मंदल रेल प्रवंधक तेश प्रकाश अगरवाल की निदेशन में रेलवे की चेकिंग स्टाफ ने जुर्मानी के रूप में रिकॉर्ड वसूली की है चाहें वे ट्रेनों में चलने वाले अवैद बेंडर हो या बेटिकट यातरी विशेज चेकिंग स्कुरेड ने उनकी कमर तोड़ कर रख दी है किसी भी कीमत पर ट्रेनों में अवैद बेंडर और बेटिकट यातरी ना चलें उसके लिए रेलवे ने बीड़ा उठा लिया है विशेज चेकिंग स्कुरेड बनाकर ट्रेनों में चेकिंग कराई जा रही है उसके नतीजे वी सकारात्मक मिल रहे है मंडल वाडिजे प्रबंदक और उत्तरमध्य रेलवे की जनसंपर्क अधिकारी प्रशस्ति श्रिवासब ने बताया कि बेटेकट यातरा करने वाले 24,000 से अधिक यातरियों से जुर्माने के रूप में लगबग 1.5 करोड रुपया वसूला गया है वहीं अवैद बेंडरों की धरपकड करके 30,000 से अधिक जुर्माने के रूप में वसूली की गई है और इस चेकिंग अभियान से रेलवे को बड़ी कामयाभी भी मिली है पूरे मंडल में अवैद बेंडर और बेटिकट यातरियों पर शिकंजा कसने के लिए और भी कई तीमे लगाई जा रहे हैं किसी भी कीमत पर अवैद बेंडर और बेटिकट यातरा करने वाले यातरियों को ट्रेनों में नहीं चलने दिया जाएगा चेकिंग अभियान अनवरत चलता ही रहेगा अवैद बेंडिंग के खिलाफ लगतार अभियान चलाए जा रहे हैं हमने पिछले मेने ही लगबग एक हफते तक सगन अभियान चलाया है जिसमें 30 unauthorized vendors पकड़े गए हैं और उनके खिलाफ जुन्माना लगाया गया है 30,000 रुपे से भी जादा का जुन्माना हमने पिछले महीने ही लगाया है जानवरी में साथ ही अगर इस वित्यवर्ष में देखें तो अभी तक हमने लगबग 200 unauthorized vendors पकड़े हैं अगरा मंडल में लगातार टिकेट चेकिंग अभियान चलाया जाता है हम प्लान करके fortress और ambush checks भी करते हैं और routinely हमारी flying squad भी train में सफर कर रही होती है इस प्रक्रिया में हमने पिछले महीने डगबग 1.5 करोर रुपे का जुर्माना वसूला है इसमें लगभग 24,000 से अधिक यात्रियों के खिलाफ कारेवाई करी गए है अवैद बेंडर और बेटिकट यात्रियों के कारण रेलवे की साक में काफी गिरावट आई है और रेलवे को बेटिकट यात्रियों से काफी राजस्व का नुकसान भी हुआ है महीं च्वेणों में चलने वाले अवैद बेंडरों ने भी यात्रियों से अवैद वसूली कर रेलवे की छवी खराबकरने का प्रयास किया है लेकिन अब रेलवे ने ऐसे अवैद बेंडर और बेटिकट रेल यात्रियों के खिलाफ चेकिंग अभियान चला कर काफी हद तक अंकुष लगाने का प्रयास किया है अगर चेकिंग अभियान ऐसे ही चलता रहा तो रेलवे को मुनाफे के सासद अवैद बेंडरों और बेटिकट यात्रियों पर अंकुष लगाने में बड़ी कामियाबी मिल सकती है मून नीउस के लिए राकेश उकला की रिपोर्ट